इंडियन Post Office की नई भर्ती निकाली गई है। 27 जनवरी 2023 को विज्ञापन जारी हुआ है और इसी तारीख से जो कि ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन मंगाए जा रहे हैं। तो ग्रामीण डाक सेवा यानी GDS या कह सकते हैं ग्रामीण डाक सेवा branch post master, assistant branch post master की यह वैकेंसी निकाली गई है और ऑनलाइन के माध्यम से आप लोग आवेदन कर सकते हैं और इसके लिए ऑनलाइन टाइमिंग भी दिया गया है। तो 27 जनवरी 2023 से लेकर 16 फरवरी 2023 तक आप लोग ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। और एडिट जो भी अगर गलती उलती होता है तो 17 फरवरी से लेकर 19 फरवरी तक जो कि टाइमिंग दिया गया है। और सैलरी जो कि दोनों कैटेगरी के लिए अलग अलग रखी गई है, जैसे ब्रांच पोस्ट मास्टर इसके लिए बारह हज़ार से लेकर उनतीस हज़ार तीन सौ अस्सी और डाक सेवक यानी असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर इसके लिए दस हज़ार से लेकर चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर रुपये इसकी सैलरी रखी गई है। और नोटिफिकेशन के आधार से इसकी अलग अलग बोला जाए तो क्वालिफिकेशन भी अलग अलग रखा गया है। नीचे भी बात करते हैं पहले एज लिमिट। एज लिमिट की देखा जाए तो जो कि न्यूनतम 18 वर्ष होना ही चाहिए, अधिकतम 40 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। और कैटेगरी बाई अलग अलग छूट दिए जाते हैं। तो क्वालिफिकेशन की बात करें तो जो कि न्यूनतम अगर आप लोग दसवीं पास हैं तो आवेदन कर सकते हैं। साथ ही साथ इंग्लिश और मैथमेटिक्स इसमें थोड़ा अच्छे से नंबर होना ही चाहिए। और जिस भी अगर एरिया में अगर हो तो लैंग्वेज वहाँ का आना चाहिए और साथ ही साथ कंप्यूटर का थोड़ा बहुत नॉलेज भी होना चाहिए और आपको साइकिल चलाना आना भी चाहिए। और इसी तरह से बात करते हैं इनकी अलग अलग कैटेगरी के बारे में दिए गए हैं जानकारी। और अप्लाई के लिए आप लोग ऑनलाइन के माध्यम से W W dot Indian post G D S online dot in पर चेकआउट करके आप लोग ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन दे सकते हैं और जानकारी भी ले सकते हैं। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आप लोग चैनल में नए हो, वीडियो को पहली बार देख रहे हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर देना ताकि जानकारी आप तक मिल सके। और इसमें पोस्ट की बात करते हैं तो पोस्ट इसमें रखी गई है चालीस हज़ार मतलब प्लस इसमें पोस्ट है और छत्तीसगढ़ में करीब पंद्रह सौ के आसपास जो कि पोस्ट है। अगर आप लोग आवेदन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं और वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक यह वीडियो पहुंचे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक में। जय हिंद, वंदे मातरम।